Hello, कैसे हैं आप लोग। आज हम लोग सीखेंगे टेन शेप्स, राइट। पहले हम लोग शेप्स कर चुके हैं लेकिन इतने ज़्यादा नहीं किए थे, तो आज हम लोग सीखेंगे टेन शेप्स। तो हम लोग फर्स्ट वाले पर आ जाते हैं। इसको तो पूरा बच्चा बच्चा समझता है कि ये क्या है। It's called heart, जो कि आजकल सबको ही फेमस, सबको ही पता रहता है इसके बारे में। Social media is quite active nowadays. Now the second one is called a circle. ये एक सर्कल है जो चारों साइड से इक्वल प्रोपोर्शन में रहता है, एकदम exact circle. Now let's come on the third one, is called rectangle, जिसके चारों साइड सेम साइज के होते हैं और नाइन्टी डिग्री एंगल पे होते हैं। ओके, ये मैं पहले बता चुका हूँ, लेकिन मैं दोबारा रिपीट कर देता हूँ जो हमारे चैनल के लिए नए हैं उनके लिए। Now let's come on the fourth one, it's called a triangle. Triangle जिसमें थ्री साइड्स होते हैं, थ्री साइड्स इक्वल साइज के होते हैं और सिक्सटी डिग्री एंगल पे होते हैं। ओके, अब हम लोग आ जाते हैं अपने नेक्स्ट शेप पे। इसे हम कहते हैं पेंटागन। ये थोड़े से अनयूजुअल शेप है, हम लोग ज़्यादातर देखने के नहीं मिलते हैं, मैथ्स में ज़्यादा यूज़ होता है ज्योमेट्री में, सो ये हमें पता होना चाहिए। Now this is hexagon. It has six sides, which is almost equal to each and every one, right? Now let's come on the third one, which is octagon. ये ऑलमोस्ट देखने में सेम ही है लेकिन थोड़ा सा डिफरेंस होता है। इसके एट साइड्स होते हैं octagon. Now let's come on the last three ones. It is called oval. ये कुछ कुछ सर्कल की तरह होता है लेकिन टॉप और बॉटम से थोड़ा सा दबा हुआ होता है, तो that's why it is called an oval. Now let's come on the second last one. ये है रेक्टेंगल, जिसमें फोर साइड्स होते हैं और जो अपोजिट साइड्स होती हैं वो इक्वल साइज की होती हैं और नाइन्टी डिग्री एंगल पे होती हैं, right. Now let's come on the last one, last but not least, it is called a diamond shape. Diamond shape भी कह सकते हैं और ज़्यादा हिंदी में आने आए तो कटल, kaju katli shape. <laughs> Now let's revise shape. First heart, second circle, third rectangle, fourth triangle, sorry pentagon, hexagon, octagon, now oval, rectangle and diamond shape. I hope आपको मजा आया होगा शेप्स याद करने में। चलिए मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.